बहुत ही कम तेल मसालों से आज हम बनाएंगे बहुत ही tasty हेल्दी नाश्ता। इस नाश्ते को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, हेल्दी के साथ साथ ये नाश्ता बहुत ज़्यादा tasty बन करके तैयार होता है। अगर सुबह की भागदौड़ में कुछ समझ ना आए कि नाश्ते में क्या बनाया जाए तो आप इस recipe को ट्राई कर सकते हैं।
है।
आप इस नाश्ते को 10 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। आप इसे बच्चों को tiffin में भी दे सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। video पसंद आएगी, video को छोटा सा लाइक जरूर कीजिए। तो इस हेल्दी और tasty नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में ले रही हूँ थ्री बाई फोर्थ कप पोहा, यानी कि एक कप में दो से तीन चम्मच पोहा कम होगा।
कीजिएगा।
आप अपने अंदाज से पोहा ले सकते हैं। तो सबसे पहले पोहा को धो करके साफ़ करेंगे। तो देखिए जैसे ही मैं इसमें पोहा में पानी डाली हूँ, देख पा रहे होंगे पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, क्योंकि पोहा बहुत ज़्यादा गंदा होता है। देख पा रहे होंगे पानी के ऊपर पोहा का छिलका आ चुका है। तो इस तरीके से पोहा को अच्छे तरीके से धोएंगे तो इसे नलके के पास ले जा करके एक से दो पानी हाथों से रगड़ते हुए धो करके साफ़ कर ले। देख पा रहे होंगे मैं पोहा को अच्छे तरीके से धोकर लेकर आ गई हूँ। अब इसमें मैं डालूंगी वन फोर्थ कप गर्म पानी। अगर नाश्ते को जल्दी बनाना है तो गर्म पानी का इस्तेमाल करें ताकि पोहा जो है फटाफट से फूल जाए। तो पोहा में पानी डालने के बाद इसे छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए ताकि पोहा अच्छे तरीके से फूल जाए। बस पाँच मिनट में पोहा जो है अच्छे तरीके से फूल जाता है।
जाए।
इस तरीके से पोहा को हाथों से मसल करके देखें, बहुत ही आसानी तरीके से पोहा मसला जाएगा। तो इस तरीके से पोहा को अब हम पीसेंगे। तो इसके लिए पोहा को ट्रांसफ़र कर लेंगे मिक्सर के जार में। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा कप फ्रेश दही। अगर आप खट्टे दही का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बस दो ही चम्मच दही का इस्तेमाल करें। आधा कप डाल देंगे सूजी और बिना पानी डाले हुए इसे अच्छे तरीके से पीस लेंगे, क्योंकि इसका जो बैटर आज हम बना करके तैयार करेंगे ना वो बहुत ही गाढ़ा बनेगा। इसके लिए पानी का इस्तेमाल आप बिल्कुल भी ना करें। देख पा रहे होंगे पोहा को मैं अच्छे तरीके से पीस करके लेकर आ गई हूँ और देखिए कितना गाढ़ा है। अगर पोहा को पीसने में आपको दिक्कत आ रही है तो मिक्सर को पल्स मोड में करते हुए अच्छे तरीके से पोहा को पीस लेंगे, यानी कि मिक्सर को कुछ सेकंड के लिए चलाए फिर बंद कर दे, कुछ सेकंड के लिए चलाए और बंद कर दे।
गे।
इस तरीके से पोहा बहुत आराम से पिस जाएगा। और देखिए पोहा को पीसने के बाद इसे बोल में निकाल लेंगे। मिक्सर के जार में बहुत सारा बैटर लगा हुआ होता है तो बस दो चम्मच पानी डाल करके मिला लेंगे और इसे बोल में डाल लेंगे। और बस इसे अच्छे तरीके से अब हम मिक्स करेंगे। तो देख पा रहे होंगे कितना गाढ़ा बैटर है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि बैटर जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा बना करके तैयार करें, जितना कम हो सके उतना कम पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे खूब सारी सब्जियां। तो अपने पसंद की सब्जियां ले, जैसे कि मैं यहाँ पे ले रही हूँ पत्ता गोभी, गाजर, दो हरी मिर्ची डाल रही हूँ, शिमला मिर्च डालेंगे फ्रेश कट के हुआ हरा धनिया डालेंगे और टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको जो भी सब्जी खाना पसंद है उन सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको स्वीट कॉर्न खाना पसंद है तो दो से तीन चम्मच स्वीट कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हरा मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो याद रहे कि सब्जियों को आप बारीक बारीक काट करके ही इस्तेमाल करें।
तो
अगर आप इस नाश्ते को सुबह में बनाना चाहते हैं तो सारी सब्जियों को रात में ही काट करके रख सकते हैं। अगर आपके पास चॉपर है तो पाँच मिनट में आप सारी सब्जियों को काट करके तैयार कर सकते हैं। सब्जी को डाल देंगे और इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। तो सब्जी की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है तो इस तरीके से डालने से बैटर जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा।
इसे मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद ढक करके छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए, क्योंकि सूजी का इस्तेमाल किए हुए हैं तो सूजी थोड़ा सा फूल जाए, इसी के लिए हम ढक करके छोड़ देते हैं 10 मिनट के लिए।
और हाँ अगर
अगर आपके पास बहुत कम समय है तो आप एक ही बार में पोहा, सूजी और दही तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से दस मिनट में फुला लें और एक ही बार में अच्छे तरीके से इन्हें पीस सकते हैं और नाश्ते को बना सकते हैं। इसे दोबारा फूलने के लिए आप बिल्कुल भी ना छोड़ें। तो देखिए इस तरीके से अच्छे तरीके से मिक्स कर ली हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे। इसके अलावा आप यहाँ पे कोई भी मसाला इस्तेमाल ना करें, क्योंकि हम इसमें बहुत सारी सब्जियाँ इस्तेमाल किए हुए हैं ना, तो सब्जी का फ्लेवर जो है इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितना गाढ़ा सा बैटर बना करके मैं तैयार कर ली हूँ। चलिए अब इसमें तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने के लिए एक चम्मच तेल को गर्म कर ले, आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच राई डालेंगे, आधा छोटा चम्मच उड़द का दाल डालेंगे, इसी के साथ आधा छोटा चम्मच सफ़ेद वाला तिल इस्तेमाल करेंगे, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे। तो जैसे ही कड़ी पत्ता तेल में डालें तुरंत ही आप तड़के को बैटर में डाल दें, क्योंकि कड़ी पत्ता डालने से बहुत ज़्यादा छींटा पड़ता है। तो थोड़े से सावधानी के साथ इस तड़के को आप लगा लें।
इस नाश्ते को
बनाते समय तड़का ज़रूर से लगाएं। तड़का लगाने से नाश्ते का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अच्छे तरीके से इन्हें हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब नाश्ते को फुला फुला बनाने के लिए, यानी कि नाश्ते को बिल्कुल सॉफ्ट बनाने के लिए अब मैं इसमें डालूंगी एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आधा छोटा चम्मच। तो बेकिंग सोडा डालने के बाद अब इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। छोटी सी पॉइंट उसे ध्यान में रखिएगा। बेकिंग सोडा या इनो इस्तेमाल करने के बाद बैटर को आप एक ही दिशा में अच्छे तरीके से मिक्स कीजिएगा, यानी कि जिस दिशा में आप करछी को चला रहे हैं ना उसी दिशा में सोडा या इनो इस्तेमाल करने के बाद बैटर बहुत ही ज़्यादा हल्का हो जाता है।
क्योंकि बेकिंग
तो चलिए अब नाश्ता बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ पे आज ग्रिल पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ऐसा पैन नहीं है तो किसी भी बर्तन में आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। इस नाश्ते को आप तवे पर भी बहुत आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए दो से तीन बूंद तेल को अच्छे तरीके से तवे पर फैला लें, यानी कि ग्रिल पैन में। और इस तरीके से दो करछी मैं यहाँ पे बैटर को डाल रही हूँ, क्योंकि मेरा करछी बहुत ज़्यादा छोटा है तो दो करछी इस्तेमाल कर रही हूँ। बड़े करछी से अगर आप नाश्ते को बना रहे हैं तो आधा करछी या फिर एक करछी बैटर का इस्तेमाल करें। बैटर को डालने के बाद इस तरीके से करछी की मदद से नाश्ते को शेप दे देंगे। देखिए कितना आराम से नाश्ते को हम शेप दे पा रहे हैं, क्योंकि बैटर जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। तो इस तरीके से नाश्ते को शेप देने के बाद इस नाश्ते को बनाते समय गैस का फ्लेम आप एकदम से लो रखिएगा, क्योंकि बहुत सारी सब्जियां इस्तेमाल किए हुए हैं ना, तो उसे पकने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा। तो गैस का फ्लेम एकदम लो रखिएगा, ढक करके पकाएंगे इसे तीन से चार मिनट के लिए।
चार मिनट के बाद
नाश्ते को दिखा रही हूँ। देखिए नाश्ते को साइड साइड से अगर आप देखेंगे ना तो नाश्ते का कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो बस करछी लगा करके बहुत आराम से इस नाश्ते को पलट दे। पलटने के बाद आप इसे तुरंत से ना हिलाए, थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि नीचे के साइड से भी नाश्ता अच्छे तरीके से पक जाए। तो फिर से इसे ढक देते हैं एक से दो मिनट के लिए ताकि दोनों तरफ से नाश्ता अच्छे तरीके से पक जाए। और बस दो से तीन मिनट के बाद ना आप इसके साइड को बिल्कुल भी चेंज ना करें। इस तरीके से किसी भी स्टैंड में इस नाश्ते को निकाल सकते हैं। अगर आपको नाश्ते को गर्मा गर्म सर्व करना है तो किसी भी प्लेट में इस नाश्ते को डिमोल्ड कर सकते हैं, यानी कि निकाल सकते हैं इस तरीके से। और इस तरीके से जाली पे निकालिएगा ना तो नाश्ता ठंडा होने के बाद बिल्कुल भी सौगी नहीं होता है।
और इसी तरीके से करते हुए मैं यहाँ पे इतने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लूँगी। अगर आपके पास ग्रिल पैन है तो ग्रिल पैन में नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि बच्चों को देखने में भी अच्छा लगता है तो खाना ज़रूर पसंद करेंगे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे सारे नाश्ते को बना ली हूँ। आप इसके साथ टमाटो केचप या हरा धनिया की चटनी सर्व कर सकते हैं। देख पा रहे होंगे नाश्ता कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना हुआ है। Recipe पसंद आई हो आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, video को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा।